दोस्तो मैं डॉक्टर शूर्बिय सिंग आज आपको मैं कोरोना से बचाग के लिए घर में बनाए जाने मास्क के बारे में बताता हूं यह मास्क मामूली एक पेपर बैग है जो घरों में यूज होते हैं और इसको हम कट करके इस तरह से लेते हैं और इसको दोनों साइड से इस तरह से फोल्ड करके इसे कट करते हैं और यह बहुत बनाना बहुत आसाम है और जल्दी भी बन सकता और यह बैग इस तरह से इस शेप में आजाएगा दोनों दर से कट के और यह इलास्टिक है जो इलास्टिक सब चीज मिलती है बजाद में इस इसके जितनी चोडाई है, सिर्फ इतनी हमें इसकी एलास्टिक काटनी है, इसके दो पीस काटनी है, और दो पीस काटके इसके सिर्फ स्टैपल करना है, और इसके स्टैपल ठीक से कर लें, एक ही शेप में करना है, यह एलास्टिय हो गया, यह एलास्टिय हो गया, कोरोना का ड फाइदा उठा रहे हैं, जैसा कि दवाईयां भी उपलब नहीं है, सिर्फ बचाव ही जबूरी है, उस बचाव के लिए सिर्फ हाथ ना मिलाएं, मो धुआएं, अपने गंदे हाथ उसे, अपने नाजू को नाचुमें, वो सब बाते तो टीवी पे रोज आ रही हैं, और ये मास्क लोग परिशान हो गए हैं, मास्क खरीदते खरीदते, ये मिल नहीं रहे हैं, उसमें ये मास्क आपको घर में बना के, बस शुद्ध है, साफ है, और इसको धोग भी यूज़ कर सकते हैं, और इसकी कॉस्ची से दो रुपए है, एक रुपए की थेली और रुपए की